कि वेल्कम स्टुडेंट्स इस्टुडेंट्स आब आता है कॉशे नंबर सिक्स देखे चैप्टर 15 का एकसाइस 4 का कॉशे नंबर 6 देखते हैं क्या दिया होगा है देखिए जो वीडियो है हिंद्री मिद्ध के लिए है तो दोनों को समझ में आएगा ध्यार से समझ येगा क्या दियाव है question number six एक ठोस गोले की को जिसकी त्रिज्या 10.5 cm है तो एक ठोस गोला है ठीक है यह suppose यह गोला है जिसका त्रिज्या दिया है आर दिया है 10.5 cm clear आगे क्या दिया है इसको पिघला कर यानि कि इस गोले को पिघला कर कुछ बनाया जा रहे क्या बनाया जा रहे कु तो चलो, suppose यह संकू ऐसा बनाया गया है, ठीक है, इसे प्रतेक की त्रिज्या, तो इसका आर, इसमॉल आले रे, इसका पिडल आले लेते हैं, इसका त्रिज्या किता दिये, 3.5 दिया हुआ है, और उचाई, यानि की हाइट, एच दिया हुआ है, 3 cm, बनाया गये संकू की संख बना चुके है, एक पिछले प्रेशनली में बनाया है, और पिछले की पिछले प्रेशनली में भी बनाया है, बस फर्क क्या था, पिछले के पिछले में सेलंडर था, बेलन था, पिछले वाले में क्या था, इसके पहले जो हम सेप पढ़े थे, वो था, ठीक है, और यह जो ह वो हैं पिछले वाले में संकू था और इसमें इस्पीर को कोन बनाया जा रहा है ठीक है गोले को संकू बनाया जा रहा है क्लिया है चलो ठेक देखें क्या दिया होगा है समस्ते question को इब अच्छे से एक गोला है एक स्पीर है जिसका radius से 10.5 cm इसको पिघला कर कुछ छोटे-छोटे संकु बनाया जा रहे हैं जिसका सभी संकु कर radius 3.5 cm होना चाहिए और height इसका 3 cm होना चाहिए तो ऐसा कितना संकु बनाया जा सकते हैं इसको पिघला कर यह बताना है ठेक है तो चलो ठेक है क्या करेंगे हम हम लिखेंगे कि संकु की संख्या ठेक है ना संकु की संख्या अपने को ग्याद करने यानि कि number of number of cones ठेक है number of cones यह लिखेंगे इंग्लिज में वाले क्या लिखेंगे यह लिखेंगे अपर number of cones कितना बहलेगा जिसको पिघलाया जा रहे है किसको पिघलाया जा रहे है उसका volume आयतन ठेक है तो स्पियर का वॉल्यूम तो वॉल्यूम ऑफ इसिप्यर लिख देंगे ठीक है यानि कि गोले का आयतन गुले का आयतन Venueолname of Spear divide by, क्या taste divide होगा एक आयतन, किसका एक आयतन, क्या बननेवाला है क्या क्या बननेवाला है तो हम बननेवाला है ब्रणक क्या लिखेंगे क्या लिखेंगे top Stream सब्णकंथ गरते हिंदी में हम लीखेंगे कि एक कोन को क्या बोलते है हिंदी में संकू है ना एक संकू का आयतन क्लियर है तो गोले का आयतन क्या होका गोले यानि कि स्पियर का वल्यूम क्या होता है 4 by 3 πr2 small r है तो πr3 क्यूब होते एक्चुलिए में तो क्यूब करती है ठीक है एक संकू का एतन तो संकू का एतन क्या होता है वॉल्यूम ओफ कोन क्या होता है यह होता है आपका 1 by 3 πr2 . इसको सॉल करते हैं तो यह होजाएगा तो इस eternal और 3 कैंसर हो जाएगा दू यह हो 4 इंट्व 2 आर ऐका क्यूब और स्मॉल र का मैं क्यूब क्यूब तो 10.5 into 10.5 into 10.5 upon r का square capital r का square जाने कि 3.5 into 3.5 ठीक है और height तो into height क्या हो जागा 3 हो जागा clear है इसको solve कर देंगे क्यों solve करेंगे देखो यहां से 1 decimal रुम हो यहां से 1 decimal रुम हो बराबर हो के यहां से 1 decimal यहां से 1 decimal बराबर एक decimal यहां से रिमो करेंगे तो 10 multiply करना पड़ेगा ठीक है तो overall अगर हम देखे तो क्या हो गया चार गुणा 105 का क्यूब अपन यह हो जाएगा 35 का square और 30 ठीक है जब हम इसको solve करेंगे ठीक है plus minus sorry into divide करेंगे तो 126 हैगा ठीक है तो 126 क्या हो गया संको की संख्या है न तो यह हो जाएगा number of क्या हो जाएगा 126 clear है तो उसको आप solve करना और comment बताना कि 126 आ रहे कि ने clear तो अगर समझ में है तो वीडियो को like करिएगा channel को subscribe करिएगा जिना जादा हो जागे share करिएगा thank you इस चैप्टर के notes के लिए नीचे दियेगे description box पर link दियागे वहाँ क्लिक करिए और इस चैप्टर के सभी वीडियो के लिए उपर जो playlist हो रहे है वहाँ क्लिक करिए और हमारे इस चैनल को subscribe करने के लिए हमारे चैनल के लोगों पर click करके इस चैनल को subscribe करिए thank you